महंगाई एक समस्या पर निबंध। महंगाई आज हर किसी के मुख पर चर्चा का विषय बन चुका है। विश्व का हर देश इससे ग्रसित होता जा रहा है। भारत जैसे विकासशील राष्ट्रों के लिए तो यह चिंता का विषय बनता जा रहा है। महंगाई ने आम जनता का जीवन अत्यंत दुष्कर कर दिया है। आज दैनिक उपभोग की वस्तुएं हो अथवा रिहायशी वस्तुएं, हर वस्तु की कीमत दिन ब दिन बढ़ती और पहुंच से दूर होती जा रही है। महंगाई के कारण हम अपने दैनिक उपभोग की वस्तुओं में कटौती करने को विवश होते जा रहे हैं। कुछ वर्ष पूर्व तक जहां साग सब्जियां कुछ रुपयों में हो जाती थी, आज उसके लिए लोगों को सैकड़ों रुपए चुकाने पड़ रहे हैं। वेतन भोगियों के लिए तो यह अभिशाप की तरह है। महंगाई की तुलना में वेतन नहीं बढ़ने से वेतन और खर्च में सामंजस्य स्थापित नहीं हो पा रहा है। ऐसे में सरकार को हस्तक्षेप करके कीमतों पर नियंत्रण रखने के दूरगामी उपाय करना चाहिए। सरकार को महंगाई के उन्मूलन हेतु गहन अध्ययन करना चाहिए और ऐसे उपाय करना चाहिए ताकि महंगाई डायन किसी को न सताए। महंगाई के लिए तेजी से बढ़ती जनसंख्या, सरकार द्वारा लगाए जाने वाले अनावश्यक कर तथा मांग की तुलना में आपूर्ति की कमी है। बेहतर बाजार व्यवस्था से कुछ हद तक मुक्ति मिलेगी। पेट्रोलियम उत्पाद, माल भाड़ा, बिजली आदि जैसी मूलभूत विषयों पर जब तब बढ़ोतरी नहीं करना चाहिए। इनमें वृद्धि का विपरीत प्रभाव हर वस्तु के मूल्य पर पड़ता है। सरकार की चपलता ही महंगाई को नियंत्रित कर सकती है।